Hello friends, welcome to my channel. आज हम काले चने की सब्ज़ी बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने थोड़ा हरा धनिया, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, थोड़े से लहसुन की कली और इसके साथ में मैंने दो टमाटर लिए हुए हैं, दो प्याज जिसे मैंने भून लिया है और एक डंठल कढ़ी पत्ते का लिया हुआ है। प्याज को मैंने पहले गैस पर भून लिया है, इस तरह चाकू अटका कर मैंने उल्टा सीधा करके प्याज को भून लिया है। दोनों प्याज को इस तरह भून लेने से स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। प्याज को छीले बगैर उसके ऊपर की पपड़ी काली हो जाने तक हमें प्याज को भूनना होता है और इसके बाद में इस ऊपर की परत को निकालकर हमें प्याज को पीस लेना होता है। ये काले चने हमने रात में भिगो दिए थे। इसे बघारने के लिए मैंने कुकर में तेल डाला है। मैंने यहाँ एक चम्मच जीरा डाला है। जीरा सुनहरा हो जाने पर अब हमें इसमें कड़ी पत्ता डाल देना है। इसके बाद ये प्याज हमने जो पीस लिया और इसके बाद हमने टमाटर, धनिया, अदरक, लहसुन का पेस्ट बना लिया है। इस पेस्ट को हमें अब इसमें डालना है। अब इस मसाले को हमें अच्छी तरह से मध्यम आंच पर भूनना है करीब 10 मिनट तक। इसमें से सारा तेल, ये मसाला जब तक अलग ना छोड़ने लगे, जब ये तेल अलग छोड़ने लगता है यानी मसाला पक चुका होता है। इसमें हमने एक चम्मच मिर्च, गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर एक चम्मच, इसे डालकर हमें अच्छी तरह मिक्स कर लेना है और बस हमें इसे भूनने देना है मध्यम आंच पर करीब 10 मिनट तक। अब ये तेल छोड़ने लगा है, 10 मिनट हो चुके हैं, यानी मसाला अच्छी तरह से सिक चुका है। अब हमें इसमें चने डाल देने हैं और चनों में हमें पानी उतना डालना है कि सारे चने डूब जाएं अच्छी तरह से और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। अब हमें इसमें नमक, यहाँ मैं दो चम्मच नमक डाल रही हूँ और इसके साथ मैं एक चुटकी भर सोडा भी डाल रही हूँ ताकि केवल चार सीटियों में आपके चने अच्छी तरह से पक जाएं। बिल्कुल छोटी चम्मच यहाँ मैंने सोडा लिया हुआ है, लगभग एक चुटकी।
और बस हमें अब कुकर बंद कर देना है। एक सीटी हमें गैस की तेज़ आंच पर बजा लेनी है। उसके बाद में हमें गैस धीमी कर देनी है और तीन सीटियाँ और बजानी है। ये अब सब्ज़ी पक चुकी है और सारे चने अच्छी तरह से मुलायम हो चुके हैं। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है क्योंकि हमने प्याज भून के डाला था। ये देखिए, एकदम सॉफ्ट हो चुका है चना। अब ये सब्ज़ी खाने के लिए तैयार है।